हाय एवरीवन, तो आज true Engineer की इस वीडियो के अंदर हम जो टर्म पढ़ रहे हैं which is called mashup. Yes, अब mashup के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। mashup मतलब अगर आप म्यूज़िक की बात करें तो म्यूज़िक में क्या हो रहा होता है, मल्टीपल सॉन्ग्स को अगर हम मिला देते हैं तो एक नया सॉन्ग बन जाता है जो कि प्रीवियस सॉन्ग्स या फिर जो सॉन्ग पब्लिकली आ चुके हैं उन सॉन्ग को हम क्या कर रहे हैं, फाइनली इंटीग्रेट करके नया सॉन्ग बना रहे हैं। यस, सो mashup उसी तरीके से cloud computing में भी लगभग वही आ, काम कर रहा होता है। इसमें हम डिफरेंट रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे होते हैं, डिफरेंट सर्विसेज का यूज़ कर रहे होते हैं एंड फाइनली हम क्या बना रहे होते हैं, अपने एक एप्लीकेशन बना रहे होते हैं। सो लाइक this, यहाँ पे जो डायग्राम है, लाइक हमने डेटा लिया, हमने वेब सर्विसेज ली, हमने दूसरी चीज़ें ली लाइक आर एस एस फीड्स, हमने प्लेटफॉर्म सर्विसेज ली एंड हम उन सभी को क्या कर रहे हैं, mashup कर रहे हैं एंड फाइनली क्या कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन तैयार करके रख रहे हैं। अब ये एप्लीकेशन यार सभी चीज़ों के लिए बन सकता है, बिजनेस के लिए भी बन सकता है एंड किसी भी चीज़ के लिए बना सकते हो आप, नॉर्मल खुद की वेबसाइट भी बना सकते हो, तो आप मल्टीपल पब्लिक एपीआईज का यूज़ करके बना रहे होते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप बता सकते हो मैशअप्स के में, ठीक है भाई। तो mashup की अगर बात करी जाए तो यही टर्म है mashup कि हम मल्टीपल रिसोर्सेज या मल्टीपल सर्विसेज का यूज़ करके उन सभी को फाइनली हम इंटीग्रेट कर देंगे एंड उससे हमारे पास एक लास्ट में जो रिजल्ट बनेगा उससे हम लास्ट में एक अपना खुद का एप्लीकेशन तैयार करके रख सकते हैं। बात समझ में आ रही है क्या? ये इतना सिंपल लग रहा है? हाँ भाई, उतना ही सिंपल है, इंटीग्रेशन करना रहता है बस। सो, अब इसकी डेफिनेशन भी देख ली जाए तो ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। यस, तो डेफिनेशन बहुत ज़्यादा सिंपल वे में लिखी है। अब mashup और a hybrid web application is an application that combines services from the several web pages. So यहाँ पे क्या हो रहा है, हम सर्विसेज ले रहे हैं कहाँ से, डिफरेंट डिफरेंट जगह से, yes, into one to offer a new services. Clear है बात? हाँ भैया क्लियर है। So mashup is a technique, you can also say that mashup is a technique by which a website or a web application uses data. Clear है? तो यही आप बता सकते हो। Into one offer a new services. It is common for data integration to be obtained from open APIs, जो कि मैंने आपको अभी बताया था। The freedom to integrate all the sources is an opportunity to develop a new services in a very short time based on existing functionalities. So हम दूसरी सर्विसेज ले लेके क्या करेंगे, हमारे कम से कम टाइम में हम नया मतलब अपना एप्लीकेशन जो बना रहे हैं लाइक this, अगर हम ये सर्विसेज ले लेते हैं एंड मल्टीपल सर्विसेज ले सकते हैं, जस्ट लाइक ओपन एपीआईज जो रहती हैं उनका यूज़ लेके हम हमें झंझट नहीं पालने की डेटा कहाँ से आ रहा है, ये सब चीज़ें हम डायरेक्टली एपीआई यूज़ करेंगे एंड फाइनली हमारा जो भी छोटा सा या फिर बिजनेस प्रोस्पेक्टिव जो भी एप्लीकेशन है वो बिल्ड हो जाएगा। तो उससे हमारे पास क्या क्या एडवांटेजेस हुए? सबसे मेन एडवांटेज ये हुआ कि कम से कम टाइम में हमने बेटर अपना एक एप्लीकेशन तैयार कर लिया। यस, दूसरी चीज़ ये है कि हम यहाँ पे इंटीग्रेशन वाला पार्ट भी सीख चुके हैं, क्योंकि फाइनली हम इन सबको क्या कर रहे हैं, इंटीग्रेट ही कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको एडवांटेजेस में बता सकते हो आप, ठीक है।
In a very short time and based on the existing functionalities. Yes. Typically, mashup rely on using the third-party content through public sources or interfaces. Yes, among the most used font to create mashups are Google Maps. So, Google Maps की सब लोगों ने API सुनी होगी, ठीक है। सो गूगल मैप्स हो गया है ना, इनका APIs हर जगह यूज़ होता है। अगर आप कुछ भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, for example food delivery application है, उसमें वो वेट करवा रहता हो या फिर वो सर्विस दे रहा होता है, किस तरीके की सर्विस है, डिलीवरी सर्विस। मान लो फूड एप्लीकेशन है फॉर एग्जांपल जोमेटो, सो आपने कुछ भी फूड वहाँ से ऑर्डर किया, फॉर एग्जांपल आपने एक पिज़्ज़ा ऑर्डर किया एंड आपने प्लेस कर दिया, अब वो आपकी लोकेशन वगैरह सब मांगेगा एंड फाइनली वहाँ पे मैप दिखेगा। मैप में क्या होगा, एक स्कूटर में जोमेटो वाली टी शर्ट में एक बंदा दिखेगा एंड आपका रास्ता घर से उसकी जो भी नियर टू रेस्टोरेंट है जहाँ से आपने बुक किया, सो वो रास्ते में मतलब गूगल मैप की तरह वो भी एक तरीके का मैप आपको प्रेजेंट करेगा कि यार वो यहाँ पे पहुँचा है, वो अभी दो मिनट में आने वाला है, पाँच मिनट में आने वाला है एंड इस तरीके से। सो यू कैन से कि ये बहुत ज़्यादा फेमस mashup एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो, या फिर गूगल APIs, Google Maps की API बहुत ज़्यादा आप यूज़ कर रहे होते हो एप्लीकेशंस के अंदर, ठीक है। तो ये वही है, among the most use fonts to create the mashups are Google Maps, Amazon, yes, Flickrs, yes, Flickr, YouTube, eBay and Yahoo. तो ये सब क्या है, बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ें हैं। The ease with which these platforms allow you to integrate your content and has led to great success for hybrid web applications. Clear है? हाँ भैया क्लियर है। अब जोमेटो लाइक एप्लीकेशंस में क्या है कि ये तो आप एक, एक मेन एप्लीकेशन है जिसमें सारा फ्रंट एंड एकदम फूड से रिलेटेड है एंड बैक एंड में पूरा सब चीज़ मैनेज हो रहा है, ठीक है। अब मेन इंपॉर्टेंट बात ये है, इसमें जोमेटो एप्लीकेशन में बहुत सारी आपको चीज़ें इंटीग्रेट होती हुई दिखेंगी। मैंने अभी आपको गूगल मैप बताया, यस, ऐसी लॉगिन साइनअप भी, यस, ऑथेंटिकेशन भी है, हाँ ठीक है भाई। तो ऐसे मल्टीपल चीज़ें हैं एंड फाइनली कोई भी एप्लीकेशन आप बना रहे हो तो इसी तरीके से मैश्ड अप होके तैयार होती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात समझ में आ गई, अब ऐसा समझ में आ गई, और यही टर्म है mashup का, और कुछ नहीं है।